हाई गाईज, वेलकम टू बाइग माई यूटूब चैनल, होम फूट्स आइका में आपका स्वागत है, अस्तलाम अलेकुम, तो आज हम बनाने जा रहे हैं बक्राइद स्पेशल मटन कौफता कॉर्मा रेसिपी, अस्तलाम अलेकुम, आज हम आपके साथ शेर करेंगे कौफत एक चम्मच जीरा, दो छोटी लेंची, एक से दो तेस पत्ते, पांसे साथ हरी मिर्च लाल मिर्ची एक चम्मच, आजा चम्मच गरम मसाला, नमक हजबे जरूरत, एक चम्मच धनिया पाउडर, आजा चम्मच आइवरेस मसाला, यह उप्शनल है, अगर आपके पास हो तो दाले, नहीं तो कोई बात नहीं आजा चम्मच कश्मिरी लाल मिर्च पाउडर, आजा चम्मच हल्दी, कसुरी मेथी, एक मिडियम साइस की तली भी प्यास, चार काजू, चार से पाज बादम, भूने होवी चाने की दाले यह, जिसे दालिया भी कहते हैं, हर बहुत से लोग दालवा भी कहते हैं, पास ट्र आप हम पीसी लिंगे, तली हुवी प्यास, काजू, बादम, हमें मिक्सिम आइट करना है इनि चीजों को अब इसे में ही धाई भी आइट करेंगे हम धाई आइट करने कबाद हमें पीस के ले लेना है, बारिक पेष्ड बना लेना है हमारा पेज बन कर तयार है अब हम गेस को आउन करेंगे हमें खुपरा फ्राइ करना है हमने पतिले में तेल एट करें है तेल की कॉन्टिटी हमें जाधी रखनी है आइट कर लिंगे खुपरा खुपरे को अच्छे से हमें ब्राउन करना है अब बहुत जल्दी जल जाता है तो आपको ध्यान रखना होगा खुपरा हमें जाधा जलाना नहीं है अच्छा लाल कलर आ चुका है मेरे खुपरे का अब हम खुपरे को निकाल लिए अब हमें खुपरे को पीस के ले लेना है पीस्ते टैम आप पानी भी आइट कर सकते हैं अब आइट करेंगे हम इस खुपरे के अंदर जीरा और चुटी लेंची अब हमें इसे पीस के ले लेना है अच्छा बारिक पेस बन चुका है हमारा अगर आपका खुपरा पीसे नहीं गया तो आप पानी भी आइट करके पीस सकते हैं कोध्मीर हरी मिर्च अरह वर फ्यास यह 3 को हमिं मोटा-मोटा पीस लेना है इसे में हमें कीमा अट करना है कीमा पीस्ते टैम आपके कीमे मैं पानी ने रहना चाहिए कीमा हमने पीस के ले लिए हैं अब आइट करींगे हम इसके आंदर अधर गलैसन नमाखाशबे जरूरत आदा चाय का चमच गरम मसाला थनिया पाउडर आदा चाय का चममच इन सब चीज़ों को कीवे माइट कर लिए हमारी पीसी भी दाल का पाउडर राइट करेंगे हम अच्छे सी मिक्स कर लिए दालिय के पाउडर की जगा आप बेसन का भी इस्तिमाल कर सकते हैं बेसन को पहले हलका भून लेना होगा ताकि उसके कच्छीस मिलना आए उसके बाद बेसन भूने बाद फिर राइट करेंगे दो चमच हो राइट करें हमने जा अच्छे सी मिक्स करना है दालिय का पॉडर्ट टोटल चार चमच लगाए हमें यहां कोफते के वास्ते हमें कीमा बारिक पीस के लेना है अब हम बना लिए कोफते तो सबसे पहले हम तेली में ते करना है एक एक जम कोफते एट करेंगे आप कोफते एट करने के बाद दो मिनट तक हमें छेड़ना नहीं है कोफते को सिर्फ ऐसा तेल डालते जाए गरम-गरम कोफतों के उफर दो मिनट हो चुके आप कोफते को हम पल्टी करेंगे और चारो तरफ से हमें अच्छा गोल्डन कलर आयं तक कोफते फ्राय करना है अब फिलेह हमारा नाम मेडियम कर लिए हर गोल्डन कलर आय तक फ्राय करिंगे ag़र दो मिनट में निचे उपर करते जाए भूत कौफतेबू देखिए अच्छा गोल्डन कलर आ चुक है हमारे कौफतों का अब हम निखाल लिए अब हमें तेल की कॉंटिटी कम कर लेना है तेन से चार टेबल इस्पून तेल रखेंगे हम अब आइट करेंगे हम इसमें गरब मसाले एक लेंची दो तेज पत्ते दो से तीन अब आइट करेंगे हम हमारे मसाले सुके मसाले और हमारा फिलेम या लो रहेगा हमारे मसाले जलना नहीं चाहिए मसाले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा पानी आइट कर लेंगे ताकि हमारे मसाले जले ना मसाले आइट करने के बाद अध्रक लेशन हमें आइट करना है अब आइट करेंगे हम अध्रक लेशन अच्छे से मिक्स कर लिए अध्रक लेशन की खुश्बा आइट तक भूनेंगे हम अध्रक लेशन हमें, आइट करेंगे हैं शीचा हवा खोपर का पेस्ट भास कडसे की मिक्स कर लिए अध्रक लिए अच्छे से मिक्स करेंगे, अब एट करना है हमें तलीवी प्यास और दही का पेस्ट, अब इसे तीन से चार मिनट पका लेंगे, तेल भी हमारा सेपरेट हो चुका है, यानी मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है, अब एट करेंगे हम पानी, मुझे ना गिरेवी चाहिए था, इसलिए मैं पानी थोड़ा मैंने एट करी हूँ, अब एट करेंगे हम कोफते, कोफते एट करने गवार पार्च मिनट तक पका लेंगे हम, पाच मिनट हो चुके मेरे, देखिए अच्छे से पाक चुका है हमारा, अब एट करेंगे हम इसके अंदर धनिया, अच्छे से मिक्स कर दिंगे, गैस को आफ कर दिंगे, हड़ा के रख दिंगे, तो देखिए गाइस हमारा मटन कोफता कॉर्मा तयार हो चुका है, तो आप भी जरूर इस बकराई पर इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए, मटन कोफता कॉर्मा की रेसिपी, अगर आपको हमारी रेसिपी पसा नहीं तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल होमफूट जायका को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लिस हमारे होमफूट जायका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकन को आउन कीजिए, तो जब झाल झाल